हेलो गाइस, तो अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हो तो आप लोग class 12th के बेसिस पे एडमिशन ले सकते हो, जो आप सबके लिए गुड न्यूज़ है। अगर आपने CUET में अच्छा परफॉर्म नहीं किया बट आपके अगर class 12th में अच्छे मार्क्स है लाइक 90-95% प्लस है, तो आप लोग इजीली इस university में एडमिशन ले सकते हो। तो आप सबके लिए ये बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है। तो इस वीडियो में हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे, क्या प्रोसेस है, कैसे आप लोग एडमिशन ले सकते हो, कौन कौन से कोर्सेज हैं, सारा कुछ डिस्कस करेंगे। तो आप लोग वीडियो इन तक देखना एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो अगर मैं सबसे फर्स्ट बात करूँ तो सबसे फर्स्ट जो आप लोग की आती है ये एक स्टेट गवर्नमेंट university है। अगर मैं बात करूँ तो ये ambedkar university delhi की है, जो एक स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आती है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कि कौन कौन से कोर्सेस हैं जिसमें आप लोग एडमिशन ले सकते हो, तो लाइक इधर आप लोग नीचे आओगे तो आप लोग कोर्स वगैरह भी देख सकते हो कि कौन कौन से कोर्सेज हैं। लाइक आप लोग को इधर बीए का शो हो जाएगा, बी वॉक का शो हो जाएगा एंड और भी जितने भी बीए के जितने भी बीए ऑनर्स होते हैं वो सारा आप लोग को शो हो जाएगा। एंड उसके साइड में जो आप लोग को सीट है वो भी शो हो जाएगा, लाइक जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए कितने सीट है, ये सब पर आप लोग के एडमिशन होंगे। तो वहीं अगर हम लोग बात करें, अगर आप लोग दिल्ली से बिलोंग करते हो तो इतनी सीटें हैं, नॉन दिल्ली के हो मीन्स आउटसाइड दिल्ली से बिलोंग करते हो तो फिर आप लोग को ये जितनी भी सीटें हैं ये आप लोग को शो हो जाएगी। एंड इधर अगर मैं बात करूँ तो इधर रिजर्वेशन के लिए भी है, इन्होंने दे रखा जो भी सिंगल गर्ल चाइल्ड है, कश्मीरी माइग्रेंट है उसकी भी। तो ये सारे सीट जो वैकेंट है इसमें बच गए हैं। तो ये सब सीट के लिए जो आप लोग के एडमिशन होंगे वो class 12th के बेसिस पे होंगे। आप लोग के class 12th में जितने भी आपने मार्क्स स्कोर किए होंगे उसके बेसिस पे आप लोग के एडमिशन होंगे। एंड जो आपने class 12th में स्कोर किया होगा, जो बेस्ट 4 होगा, लाइक जो अगर आपने 5 सब्जेक्ट का एग्जाम दिया है तो जो बेस्ट 4 है वही आप लोग का कंसिडर किया जाएगा एंड उसी के थ्रू आप लोग एडमिशन ले सकते हो। अब अगर हम लोग बात करें कि कैसे आप लोग रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हो, तो लाइक मैं बात करूँ तो आप लोग वेबसाइट पे जाके डायरेक्टली एडमिशन से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अगर आप लोग को कोई प्रॉब्लम है तो मैं लिंक डाल दूंगा, आप लोग उधर से भी डिस्क्रिप्शन से भी डायरेक्ट रजिस्टर कर सकते हो। वहीं अगर हम लोग बात करें कि क्या डेट रहने वाली है, तो जो आप लोग की डेट थी वो अगर मैं बात करूँ तो 9 सितंबर से स्टार्ट हो गई थी। अब अगर मैं बात करूँ तो इसकी लास्ट डेट 12 तक है, मीन्स कल तक आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। एंड अगर हम लोग बात करें अगर ज़्यादा रजिस्ट्रेशन नहीं हुए होंगे तो मे बी ये 1-2 दिन और एक्सटेंड कर देंगे, बट मोस्टली क्योंकि 12th के बेसिस पे है तो बहुत सारे स्टूडेंट रजिस्टर कर सकते हैं। तो मे बी आप लोग के जो कल होंगे वो फॉर्म क्लोज हो जाएंगे, तो कल तक आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। उसके बाद वहीं बात करेंगे तो इधर इन्होंने दे रखा है कि जो भी नॉन CUET स्टूडेंट है जिन्होंने CUET नहीं दिया है वो सब एडमिशन दे सकते हैं। एंड अगर आपने CUET दिया भी है, अगर आपके मार्क्स नहीं है तो भी आप लोग इसकी रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। एंड अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट भी कर सकते हो।